आज रात मैं चाहता हूँ आप मेरे साथ निकालें अयूब चौदवा अध्या उसका चौदवा वचन यह पुराने नियम में है और यह संसार की सबसे पुरानी पुस्तक है जितने भी किताबों के बारे में आज हम जानते हैं उन सबसे पुरानी है यह पुस्तक और अयूब इसमें एक सवाल पुस्ता है जो आप सबको आजरात सोचने पर मजबूर कर सकती है एक ऐसा सवाल जिससे हर पहान दाशनी का सामना हो चुका है वो एक ऐसा सवाल पूछता है जिससे हर एक मनुष्य, बुद्धी जिवी और महान विचार की मुलकात कभी न कभी होई है अयूब वही सवाल पूछता है जिससे इस देश के एक महान विज्ञानिक ने मुझसे तीन सबता पहले पूछा था उन्होंने कहा था विज्ञान इसके बारे में कुछ नहीं जानती है इसलिए मैं इसे सोचकर हमेशा चिंतित रहता हूँ और सवाल ये है अगर एक आदमी मरता है तो क्या वो फिर जी उठेगा? अगर एक आदमी मरता है तो क्या वो फिर से जी उठेगा? समस्या किसमे है जिन्दगी और मृत्यू में या मृत्यू और जिन्दगी में क्या आपने इसके बारे में कभी सोचा है आप किसी के अंतिम संस्कार में गए और कुछ समय के लिए आपने शोक किया और इसके बारे में सोचने लगे उस रात आप जब रात को सोने जाते हैं तो सोचते हैं किसी दिन मुझे भी लोग ऐसे ही ले जाएंगे और मेरे बारे में कुछ बाते कहेंगे क्या यही अंध है क्या यही पर सब कुछ खत्म हो जाएगा आप जानते हैं बाइबल क्या बतलाती है बाइबल कहती है जम लेने का समय है और मरने का भी समय है जम लेना एक अच्छी घटना है मृत्यू एक दुखान थे जिसे देख हम रोते हैं आप उत्पत्ती का पांच वाद हैं पड़ें आप वहां सूची देखेंगे उन सारे मनुस्रे का जो बुढ़े हो गये और फिर मर गये आदम 393 वर्ष जीवित रहा लेकिन वह मर गया मतुशेल नौसवण 79 वर्ष जीवित रहा लेकिन वह मर गया मैंने कुछ दिन पहले ब्राजील के एक व्यक्ति के बारे में पढ़ा हुआ 134 वर्ष तक जीवित था लेकिन वह मर गया हर एक जीवन का आंद मृत्यू है और जीवन बहुत ही छोटी है बाइवल बतलाती है यह एक किस्सा है जिसे सुना दिया गया यह एक फूल है जो मुर्जा जाती है और यह वो घास है जो सूख जाती है अब यह बहुत जरूरी सवाल है कि क्या आप परमेश्वर से मिलने के लिए तयार है क्योंकि वाइवल बतलाती है हर एक मनुष्य का मरना निश्चित है लेकिन उसके बाद एक समय आएगा और वो है नियायका समय मृत्यू के बाद भी कुछ है जैसा यह अप उस तक बतलाती है और फिर से मैं यह कहता हूँ मैं आपको लैब में ले जाके यह प्रूफ नहीं कर सकता लेकिन यह अप उस तक उत्त्ति से प्रकासित वाक्य तक हमें यह सिखाती है कि यह जीवन केवल अनंत जीवन की तेयारी के लिए है एक दूसरा जीवन भी है नया नियम इसे बतलाती है पुरानी नियम इसे बतलाती है और बाइवल इसके विशे में कहती है, हाँ, हाँ, मृत्यू के बाद भी जीवन है Mrs. Elena Roosevelt ने आज से कुछ समय पहले अपने कॉलम में कहा था एक इंसान के लिए यह विश्वास करना बहुत ही कतिन है कि मृत्यू के बाद भी जीवन है आपने पूरे संसार में कोई भी ऐसा वर्ग, कोई भी ऐसी संस्कृति, कोई भी ऐसी सभ्यता नहीं देखियोगी पूरे संसार की इतिहास में जो मृत्यू के बाद भी जीवन के बारे में बताते हैं और कुछ सदी पहले जब हमारे पूर्वज और कुछ यात्री हमारे देश में आये और उन्होंने बताया कि New England के कुछ वर्ग जो पहले इस विश्वास नहीं करते थे और जब उन्होंने उनसे बात किया तो यह जाना कि वो इससे मिलता जुलता कुछ सोचते थे और हर एक मनुष्य अपने दिल में अंदर ही अंदर सोभाविक रूप से यह सोचता है कि मृत्यू के बाद भी जीवन है और कुछ तो है जो इस जीवन के पड़े है लेकिन इन सब बातों पर बोलने का अधिकार सिर्फ एक को है क्योंकि वो कब्ड में से बाहर आया वह जी उठा और उसका नाम था येशु मसी आज से लगवाग दो या तीन साल पहले मुझे यह सोभाग प्राप्त हुआ कि मैं कॉर्णरेड डेनेवा के चांसलर का इंटर्विव लूँ जब वो अपने चांसलर के पड़ पर अपने कारेकाल के आखरी वर्ष में थे क्यों बोलाया फिर मैं गया उन्होंने मेरा अभिवादन किया वो एक लंबे चोड़े वक्ति थे एक ऐसा वक्ति जिसने अकेले ही अपने दम पर विश्वयूद के बाद जर्मनी में गंतंत्र ला दिया मैं सोच में था कि यह महान वक्ति मुझसे क्या जाता है और सबसे पहला सवाल जो उन्होंने मुझसे पूछा वो ये था उन्होंने कहा क्या आप प्रित्यू के बाद के जिवन पर विश्वास करते हैं मैंने कहा जी सर मैं करता हूँ मैंने कहा मैं बाइबल की सिक्षाओं पर विश्वास करता हूँ उन्होंने कहा मैं भी करता हूँ उन्होंने कहा मैं येशू मसी के पुनरुत्थान के विश्वे में पढ़ रहा हूँ और उन्होंने कहा, जब मैं अपने इस चांसलर पद को छोड़ूंगा, तो अपने बचे हुए जीवन को येशु के पुनरुत्थान को पढ़ने और समझने में व्यतीत करूंगा क्यूंकि उन्होंने कहा, जब मशी येशु जिन्दा है, तो इस संसार में आसा है उन्होंने का अगर मसी जीवित नहीं है तो इस बात की कोई उमीद नहीं है कि हम बचाए जाएं क्या यह बात सही थी? हाँ प्रभू येशु मसी जीवित है वह मुर्दों में से जीवित है और उस दिन यानि इस्टर की सुबा यानि पहले इस्टर की सुबा जब मरियम, मरियम अग्दलीनी और शालोम कब्र के पास गई इस उमीद में कि वो उसके मिर्थ सरीर को देखे उन्होंने वहाँ एक पवित्र आत्मा को बैटे हुए देखा और वो उनसे पूछने लगी येशु कहा है? सो अब दूत ने कहा वो यहाँ नहीं है, वो जी उठे है और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज तक जितनी भी समाचार हमने सुना है उन सब से यह महान था वो यहाँ नहीं है, उन्होंने मृत्यू को हड़ा दिया, वो जीवित है और भायों और बहनों, मैं यहाँ विश्वास करता हूँ कि रोमी इतिहास के किसी भी घटना से यह घटना ज्यादा महत्वपूर्ण और सटीक था मैं यह भी मानता हूँ कि पुरे विश्व के इतिहास में येश्व के पुनरुथान से बड़ी और सटीक घटना कभी हुई है लेकिन अगर कोई सबूत ना भी हो, कोई एतिहासिक सबूत कोई वेग्यानिक प्रमान नहीं भी मिलता हो फिर भी मैं विश्वास करूँगा क्योंकि मैं इस पुस्तक पर विश्वास करता हूँ जो परमेश्व का जीवित बचन है और आज से पहले कि कलेश्या इस पूरे पृत्वी पर इसके विश्व में बताती थी यह ऐसी ख़बर थी जिसने रोम की समराज्य को हिला दिया कि एक मनुष्य मुर्दों में से जीवित है कि वह जीवित है येश्व मसी जिन्दा है वह एक जीवित उदार करता है फिर भी मसी में जो उनके मानने वाले हैं वो ऐसा विवार करते हैं मानो वो मरा हुआ है वो मरा हुआ नहीं है वो जीवित है और बाइबल ऐसा बतलाती है अपने नियत समय पर जो उसने ठहराया है वो फिर से इस प्रत्वी पढ़ाएगा और अपना राज्य स्थापित करेगा और वो राज्य कैसा होगा वो एक ऐसा संसार होगा जहां आसु नहीं होगे दुख नहीं होगा और मृत्यू नहीं होगी वो एक संदार और प्रतापी राज्य होगा जो सिर्फ एक के द्वारे चलाया जाएगा और वो होगा प्रभु येशु मसी वो जीवित है मैंने अपना जीवन एक मरे हुए मसी को नहीं बलकि जिवित मसी को दिया है और उन्होंने मुझे गाने को एक गीद दिया है उन्होंने मुझे एक जंडा दिया है कि उसे लेकर चलू और कुछ ऐसा दिया है कि विश्वास कर सकूँ मेरा चुनाव नए जीवन के लिए हुआ है मैं जानता हूँ कि मैं कहां से आया हूँ मैं जानता हूँ कि मैं यहां क्यों हूँ और मैं जानता हूँ कि मैं कहां जा रहा हूँ क्या आप जानते हैं परमेश्वर ने कहा हिजकिया अपने घर वालों के ये बता दो तुम मर जाओगे अब आप और मैं मरने जा रहे हैं क्यूंकि बाइबल बतलाती है कि मेरे और आपके पास एक सरीर है लेकिन जो आपके सरीर के भीतर रहता है वो असली आप है आपका असली इंसान वही है और वही है जो सदा के लिए रहता है आपका सरीर मृत्यू के बाद कबर में जाएगी लेकिन आपके अंदर की सच्चाई आपकी बुद्धी आपकी यादे आपका व्यक्तित्व हमेशा हमेशा के लिए जिवित रहे जाएगी और जैसा बाइवेल बतलाती है आप कभी नहीं मरेंगे और आप लाखों साल और करोनों साल उस एक या दूसरे जगह पर बिताने जा रहे हैं यह इस पूस्तक के अनुसार है इस बिली ग्राम के अनुसार नहीं लेकिन मासी के अनुसार येशु ने स्वर के राज्य की बाते की है लेकिन उन्होंने इससे ज्यादा नर्ग के बारे में बताया है बाइबल के अन्य लेखक नर्ग के बारे में ज्यादा नहीं बताते हैं लेकिन येशु ने इसके विसे में कई बार बात की है कई लोग कहते हैं कि हम नर को नहीं मानते हैं पर वचन को मानते हैं लेकिन सच्चाई में वो वचन को भी नहीं मानते हैं येशु ने इसके बारे में कहा है लेकिन इससे उनका तातपर ये क्या था उसने कहा मनुष्य का पुत्र अपने स्वर्गदूतों को भेजेगा और वे उसके राजे में से सब ठोकर के कारणों को और कुकर्म करने वालों को इकठा करेंगे और उन्हें आग के कुंड में डालेंगे जहां रोना और दात पिसना होगा इससे प्रभु का क्या मतलब था? मत्ती 25 के 41 में लिखा है तब वह बाई और वालों से कहेगा हे सापित लोगों मेरे सामने से उस अनंत आग में चले जाओ तो सेतान और उसके लोगों के लिए तैयार की गई है इसससे प्रभु का क्या मतलब था? वो ये कह रहे हैं कि नर्ग कभी भी मनुस्यों के लिए नहीं था वो ये कह रहे हैं कि परमेश्वर किसी को नर्ग में नहीं भेजेगा और अगर कोई मनुस्य वहाँ जाता है तो वह सिर्फ अपनी ही मर्जी से नर्क सैतान और उसके दूतों के लिए बनाये गया था मनुस्यों के लिए नहीं परमेश्वर ने कभी मनुस्य को नर्क में भेजने का नहीं सोचा और उन्होंने अपनी सामर्थ में वो सब किया जिससे हम बच जाएं यहां तक कि अपना एक लौता पुत्र क्रूस पर दे दिया क्यूंकि जब परमेश्वर ने आपको बनाया उन्होंने आपको एक पवित्र और स्वतंत्र आत्मा दी जिससे आप जैसा चाहें वैसा जिन्दगी जिये अब आप अच्छा जीवन जी सकते हैं खराब जीवन जी सकते हैं आप परमेश्वर के नियम तोर सकते हैं आप उन्हें अपना सकते हैं आप परमेश्वर पर सवाल भी कर सकते हैं और वो इसके विश्वर में कुछ नहीं कर सकते क्यूंकि जब उन्होंने हमें बनाया तो उन्होंने हमें एक उपहार दिया और वो था चुनने का उपहार लेकिन बाइवल बतलाती है कि हमारी इतनी विरोध के बाबजूत भी परमेश्वर आपसे प्यार करता है और वो प्यार इतना ज्यादा है कि उसने अपना एकलोता पुत्र हमारे पापों के लिए दे दिया और जब मसी उस क्रूस पर मारे गए हम उन बातों को नहीं समझ सकते जो उसके वाँ जाने पर हुई लेकिन हम एक बात जानते हैं कि उसने नर्क और न्याय को ले लिया जिसके भागिदारी आप और मैं थे अपने पापों के कारण और उसने इसे अपने क्रूस पर ले लिया और तब ही वो भयावा सब्द उसके होटों से निकलते हैं कि हे परमेश्वर, हे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया आप इससे आपनर का मतलब समझ सकते हैं और वो है परमेश्वर से अलग होना और उस भयावाश्वर में पहली बार परमेश्वर पिता और उसके पुत्र मसीह के बीच एक परचाई आ गई जो आदिकाल से अभी तक नहीं हुआ था मसीह आपके लिए मरा और नर के कश्ट को भी साहा वह जूट बोलने का दोसी बना वह वैविचार करने का दोसी बना वह जलन रखने का दोसी बना वह सारे बुरे और नीज पापों का दोसी बना और जब वह सारे पाप उसकी आत्मा में गय परमेश्वर उसे देख नहीं सका क्यूंकि परमेश्वर इतना सुद्ध है कि वो पाप नहीं देख सकता मसी ने वो नर्क चुना जिसके योग्य मैं और आप थे उस क्रूस पर प्रबु अब कहते हैं उसे ग्रहन करो, उसमें विश्वास करो अपना भरोसा और विश्वास उस पर रखो और मैं तुम्हारे पापो को शमा करूँगा और तुमसे वादा करता हूँ कि तुम्हे स्वर के अनंत जीवन को दूँगा वो सब तुम्हारा ही है और बिल्कुल मुफ्ध है बस तुम्हें ये करना है si उसे ग्रहन करना है क्या मौका है यह? वह आज रात आपको अनंत जीवन दे रहे है और अनंत जीवन आपके मरते ही सुरू नहीं हो जाती है एक मसी के रूप में जब आपकी मिर्त्यू होती है तब से अनंत जीवन सुरू नहीं होता वह सुरू होता है उसी वक्त से जब आप मसी येशु को ग्रहन करते हैं आज यहां साउथ के रोलीना में मौजूद सभी लोग और बाकी देश के सभी लोग आजकल ऐसा सभी जोएगा हो रहा है आप सभी चर्च में जाते हैं आप एक अच्छी जिन्दगी जीते हैं लेकिन आप सभी अपने माता पिता के धर्म की परशाय में चल रहा हैं आपने खुद के लिए मसी को नहीं चुना आपने कभी भी अपने लिए उस पर विश्वास नहीं किया असल में आप मसी को नहीं जानते हैं और आप परमेश्वर से मिलने के लिए तयार भी नहीं है और बाईवल ये बताती है कि अपने परमेश्वर से मिलने के लिए तयार रहो क्या आप तयार हैं? क्या आपको यकीन है आप तयार हैं? आप जानते हैं Bible बतलाती है, कि तुम परमेश्वर की जीविते पुत्र पर विश्वास करो, ताकि तुम जान सको कि अनंत जीवन तुम्हारा है, आज रात मैं यहां बिना किसी दुविधा के इस पुस्तक के बिना पर कह सकता हूँ कि मैं जानता हूँ मेरे पाप समा हुए है मैं जानता हूँ मैं स्वर्ग जा रहा हूँ मैं जानता हूँ कि जब तक परमेश्वर है मैं जीवित रहूँगा क्योंकि जिस पल मैंने मशीर को स्विकार किया मैं परमेश्टर की जीवन का एक हिस्सा हो गया अब मेरी आयू करोड़ों वर्स की हो गई है और वो शुरू भी हो चुकी है और मैं ये जानता हूँ और ये मेरे अच्छाईयों के कारण नहीं हुआ मैं अब स्वर्ख जा रहा हूँ और वो अपने अच्छाई के कारण नहीं मैं स्वर्ख जा रहा हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को सु समाचार सुनाया मैं स्वर्ख जा रहा हूँ क्योंकि ये शु क्रूस पर मरा और यह उसके क्रिपा की वज़ा से हुआ जो उसने आप पर की है हम इसलिए सोक नहीं जा रहे हैं क्योंकि हम अच्छे काम करते हैं हम इसलिए नहीं जा रहे हैं क्योंकि हम दान देते हैं बल्कि इसलिए जाते हैं क्योंकि वो कुरूस पे मरा और हमें बस यही करना है कि उसे ग्रहन करें और ये बहुत आसान है आप ये देख सकते हैं कि परमेश्वर ने बस इतना आसान बना दिया है कि बच्चे विश्वास कर सके इतना असान कि एक अंधा वेक्ति, एक गुंगा वेक्ति, एक बहरा वेक्ति भी विश्वास कर सकता है किसी भी वर्ड का इंसान विश्वास कर सकता है किसी भी देश या कोई भी भासा बोलने वाले मनुष से विश्वास कर सकता है और परमेश्वर ने स्वर्ग का राज ये पाने के लिए बस इतना ही करने को कहा है कि आप उसे स्विकार करें और यह सब्द विश्वास का मतलब जो आप सोचते हैं उससे बहुत अलग है इसका मतलब है वादा, इसका मतलब है समर्पन, इसका मतलब है वो सारी चीजे जो मेरी है येशु को देता हूँ और पूरा भरोसा करता हूँ कि वो मेरा उधार करेगा इसका मतलब है उस पर जब आप मसी को ग्रहन करेंगे आपका नाम उस जीवन की पुस्तक में लिखा जाएगा क्या आपका नाम जीवन की पुस्तक में है क्या आप स्वर्ख जाने के विश्य में सून इस्चित है